हुनर है तो दिखाना सीखो, हुनर है तो दिखाना सीखो, नहीं कहने वालों को बताना सीखो। हुनर है तो दिखाना सीखो, नहीं कहने वालों को बताना सीखो। जब जुनून हो आसमां से टकराने का, जब जुनून हो आसमां से टकराने का, तो चुनौतियों से आंख मिलाना सीखो। नमस्कार, मैं doctor R P Sonkar, associate professor, मनोविज्ञान विभाग, वसंत कन्या महाविद्यालय, काशी हिंदू विश्वविद्यालय। एक बार फिर आप सभी सम्मानित अभिभावकों और प्रिय विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। प्रिय विद्यार्थियों, मैं आज एक महत्वपूर्ण मुद्दे पर आपसे बात करने वाला हूं। मैं आपसे BHU UG और PG EXAMINATIONS 2023-24 से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट्स मैं आज के वीडियो में आपके साथ साझा करूंगा। यानी BHU इस सेमेस्टर और आने वाले सेमेस्टर से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट्स क्या है, इस पर मैं आपको तमाम जानकारी विस्तार से दूंगा। प्रिय विद्यार्थियों, मैं आपको ये भी बता दूं कि कल यानी 21 दिसंबर 2023 को BHU की ओर से ACADEMIC CALENDAR 2023-24 जारी कर दिया गया है। प्रिय विद्यार्थियों, मैं आपको आज के वीडियो में तमाम तरह की जानकारियों को विस्तार से बताऊंगा, जिसमें BHU UG PG EXAMINATIONS 2023-24 के साथ साथ मैं आपको ऑड सेमेस्टर यानी बात मैं यूजी की करूं तो यूजी में ऑड सेमेस्टर जो इस समय चल रहा है, यानी semester first, semester third and semester fifth के साथ साथ पीजी में semester first and third examination 2023-24 से संबंधित मैं महत्वपूर्ण अपडेट्स आपको दूंगा। और साथ ही साथ आने वाला जो सेमेस्टर है, जिसे हम इवेन सेमेस्टर कहते हैं, यानी इसमें UG semester second, semester fourth और सेमेस्टर सिक्स के साथ साथ पीजी का सेमेस्टर सेकेंड और सेमेस्टर फोर्थ एग्जामिनेशन 2023-24 से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट्स क्या है, इस पर भी मैं आज के वीडियो में आपके साथ बात करूंगा। और साथ ही साथ मैं इस सेशन में होने वाले विंटर वेकेशन के बारे में भी बात करूंगा और साथ ही साथ समर वेकेशन के बारे में भी विस्तार से आपको बताऊंगा। और साथ ही साथ इस वीडियो में टीचिंग शेड्यूल क्या है, यानी इस सेमेस्टर में और आने वाले अगले सेमेस्टर में क्लासेस कब से कब तक चलेंगी, और साथ ही साथ आपको प्रिपरेशन लीव इस सेमेस्टर में और आने वाले सेमेस्टर में कब से कब दिया जाएगा, और साथ ही साथ इंटरनल असेसमेंट से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट्स क्या है, ये सारे तरह की जानकारी आप मेरे साथ निश्चित रूप से इस वीडियो में सुनेंगे। एक बड़ी चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये जितने भी इंफॉर्मेशन मैं आपको आज के वीडियो में आपके साथ साझा करूंगा, ये सब BHU मेन कैंपस यानी FMC, DMC, के साथ साथ MMB, FMC, DMC और जितने भी एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं, यानी VKM, VCW, AMPG और DAV, सभी महाविद्यालयों में और BHU मेन कैंपस में समान रूप से लागू होगा। यानी सभी के लिए यह सूचना वैलिड है, सभी के लिए उपयोगी है। प्रिय विद्यार्थियों, अगर मैं जल्दी से बात की शुरुआत करूं इस सेमेस्टर यानी करंट सेमेस्टर की, तो करंट सेमेस्टर में जिसको हम ऑड सेमेस्टर बोलते हैं, इससे संबंधित एग्जामिनेशंस के बारे में विस्तार से आपको बताऊं तो बात यदि मैं यूजी सेमेस्टर से, यूजी एग्जामिनेशन से करूं तो यूजी एग्जामिनेशन में करंट सेमेस्टर में जो सेमेस्टर इस समय चल रहे हैं वह सेमेस्टर यूजी का सेमेस्टर फर्स्ट, सेमेस्टर थर्ड और सेमेस्टर फिफ्थ इस समय चल रहा है। बात की शुरुआत मैंने यूजी सेमेस्टर करंट सेमेस्टर से की है, तो UG semester first, third and fifth का जो एग्जामिनेशन है, जो परीक्षाएं हैं, उसका शेड्यूल जारी कर दिया गया है, यानी ACADEMIC CALENDAR में उसका डेट जारी कर दिया गया है। लेकिन विषय के हिसाब से यानी सब्जेक्ट वाइज जो टाइम टेबल है, जो शेड्यूल है, वह अभी जारी नहीं किया गया, जिसके अतिशीघ्र जारी होने की पूरी संभावना है। लेकिन कब से एग्जाम शुरू होगा और कब तक चलेगा, यह डेट जारी कर दिया गया है BHU के ACADEMIC CALENDAR 2023-24 में। तो मैं बता दूं कि यूजी के इस ऑड सेमेस्टर यानी first, first, third and fifth semester का जो एग्जामिनेशन है यह 17 जनवरी 2024 से लेकर के 17 फरवरी 2024 के बीच, यानी लगभग एक महीने तक यह परीक्षाएं आपकी चलेंगी। मतलब साफ है कि 10 जनवरी 2024 तक किसी भी कीमत पर सभी महाविद्यालय और BHU मेन कैंपस अपना इंटरनल असेसमेंट पूरा कर लेगा और साथ ही साथ आपका जो भी बचा हुआ सिलेबस है, कोर्स है, उसे भी 10 जनवरी 2024 तक किसी भी कीमत पर पूरा कर लिया जाएगा। क्योंकि 11 जनवरी 2024 से लेकर के 16 जनवरी 2024 तक आपको लगभग एक सप्ताह तक का प्रिपरेशन लीव भी दिया जाएगा, जिसमें आप घर बैठ करके अपने परीक्षा की तैयारी कर सकें। और साथ ही साथ मैं आपको यह भी याद दिला दूं कि 26 दिसंबर 2023 से 2 जनवरी 2024 तक यानी लगभग एक सप्ताह का विंटर वेकेशन काशी हिंदू विश्वविद्यालय और सभी एफिलिएटेड कॉलेजेस में रहेगा। यानी 26 दिसंबर 2023 से लेके 2 जनवरी 2024 तक विंटर वेकेशन रहेगा, यानी BHU और सभी एफिलिएटेड कॉलेजेस बंद रहेगा। जबकि 24 को, आने वाले 24 को, आज 22 है, आने वाले 24 को संडे और 25 को क्रिसमस डे के उपलक्ष्य में विश्वविद्यालय और महाविद्यालय बंद रहेगा। यानी आज और कल, यानी 22 और 23 दिसंबर को ही मात्र BHU खुला है, क्योंकि 24 को संडे है और 25 को क्रिसमस डे की छुट्टी है, तो दो दिन इधर भी सिर्फ विश्वविद्यालय और महाविद्यालय खुला रहेगा। उसके बाद छुट्टी के बाद सीधे 3 जनवरी 2024 को विंटर वेकेशन के बाद विश्वविद्यालय और महाविद्यालय खुलेगा। यानी 3 जनवरी 2024 से लेकर के 10 जनवरी 2024, यानी एक हफ्ता के या एक सप्ताह के अंदर जितने भी BHU मेन कैंपस और एफिलिएटेड कॉलेजेस में जो इंटरनल असेसमेंट है उसको उसको किसी भी कीमत पर पूरा कर लिया जाएगा। और साथ ही साथ आपका जो कोर्स है, जो सिलेबस है, जो बचा हुआ है, उसे भी 3 जनवरी 2024 से 10 जनवरी 2024 यानी एक सप्ताह के अंदर किसी भी कीमत पर इसे पूरा करने की कोशिश की जाएगी। कुल मिला जुला करके आपके पास 3 सप्ताह का समय बचा हुआ है, यानी यह 3 सप्ताह आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इन 3 सप्ताह में यानी लगभग 20-21 दिन में आपको अपने एग्जामिनेशंस की तैयारी पूरी कर लेनी है। यह 3 सप्ताह आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह 3 सप्ताह आपको अगले BHU दीक्षांत समारोह में तीन-तीन गोल्ड मेडल दिला सकता है। यह इस बात पर डिपेंड करता है कि इस 3 सप्ताह का उपयोग आप कितना जुनून के साथ, कितनी मेहनत के साथ आप तैयारी करते हैं, क्योंकि यही 3 सप्ताह आपको आने वाले अगले दीक्षांत समारोह में, कन्वोकेशन में तीन-तीन गोल्ड मेडल दिला सकता है। यह सब का सब आपके मेहनत पर डिपेंड करता है। प्रिय विद्यार्थियों, मैं आपको बता दूं कि गोल्ड मेडल पाने वाला कोई भी जो स्टूडेंट है वह आसमान से नहीं टपकता है, बल्कि वह आपके साथ पढ़ने वाला आपका ही दोस्त है, आपका ही क्लासमेट, आपका ही क्लासमेट होता है जो आपके साथ पढ़ता है, आपके साथ क्लास करता है। इसलिए वो गोल्ड मेडल आपको भी मिल सकता है। प्रिय विद्यार्थियों, आप याद रखिए कि गोल्ड मेडल पाना कठिन हो सकता है, असंभव नहीं। प्रिय विद्यार्थियों, आप पूरे जुनून के साथ, पूरी मेहनत के साथ आप लग जाइए और इन 3 सप्ताह में आपको बेहतर करके दिखाना है, बेहतर तरीके से आपको साबित करना है, क्योंकि कोई भी काम यदि आप ठान लें तो असंभव नहीं है। प्रिय विद्यार्थियों, अगर मैं जल्दी से पीजी एग्जामिनेशन के बारे में बात करूँ, यानी पीजी जो करंट सेमेस्टर चल रहा है उसके एग्जामिनेशंस के बारे में बात करूँ, तो पीजी का जो semester first and semester third का जो एग्जामिनेशन है वह भी यूजी के शेड्यूल के साथ ही साथ समानांतर रूप से 17 जनवरी 2024 से लेके 17 फरवरी 2024 के बीच आयोजित किया जाएगा। यानी इनकी भी परीक्षाएं लगभग एक महीने तक चलेंगी। बाकी सारी चीज़ें जो मैंने ऊपर बताया वो सब कुछ बिल्कुल समान रूप से लागू होता है, समान ही रहेगा। यानी टीचिंग जो शेड्यूल है, प्रिपरेशन जो लीव है, जो विंटर एंड समर वेकेशन है, ये सारी चीज़ें बिल्कुल ही समान रहेंगी। प्रिय विद्यार्थियों, अगर मैं जल्दी से आने वाले सेमेस्टर यानी इवन सेमेस्टर के बारे में बात करूं या अगले सेमेस्टर में एग्जामिनेशंस कब से होगा, प्रिपरेशन लीव कब से होगा, विंटर जो समर वेकेशन है वो कब से होगा, इन तमाम तरह के चीज़ों पर मैं एक नज़र डालूं तो आप समझ पाएंगे। और बात की शुरुआत मैं यूजी एग्जामिनेशंस के से करूं तो आने वाले इवन सेमेस्टर में यूजी सेमेस्टर सेकंड रहेगा, यूजी सेमेस्टर फोर्थ रहेगा और यूजी सेमेस्टर सेकेंड सिक्स रहेगा। यानी आने वाले सेमेस्टर यूजी का सेकेंड, फोर्थ एंड सिक्स की जो परीक्षाएं हैं वह 7 मई 2024 से लेकर के 7 जून यानी सेवेंथ जून 2024 तक लगभग एक महीने तक चलेंगी। प्रिय विद्यार्थियों, मैं आपको इससे पहले याद दिला दूं कि एग्जामिनेशंस के बाद आपकी जो क्लासेस है वह 19 फरवरी 2024 से शुरू हो जाएगी, जो 30 अप्रैल 2024 तक चलेगी। यानी बात बिल्कुल साफ है कि 17 फरवरी 2024 को आपका लास्ट पेपर होगा। जो इस सेमेस्टर यानी करंट सेमेस्टर की परीक्षाएं आप देंगे वह 17 फरवरी 2024 तक चलेंगे। यानी 17 फरवरी 2024 को जैसे ही आप अपना लास्ट पेपर देंगे, लास्ट पेपर देने के बाद आपको अगले सेमेस्टर में क्लासेस चलने में कोई बीच में गैप नहीं होगी, कोई छुट्टी नहीं होगी। मात्र दो दिन के गैप के बाद आपकी क्लासेस यानी अगले सेमेस्टर की जो क्लासेस हैं वह 19 फरवरी 2024 से शुरू हो जाएगा, क्योंकि 1 मई 2024 से लेकर के 6 मई 2024 तक आपको लगभग एक सप्ताह का प्रिपरेशन लीव दिया जाएगा। और साथ ही साथ जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि UG semester second, fourth and six की जो परीक्षाएं हैं वह 7 मई 2024 से 7 जून 2024 तक यानी लगभग एक महीने तक लगातार चलेंगी। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि परीक्षा के बाद जब आप परीक्षा दे करके खाली होंगे, यानी 7 जून 2024 को जब एक महीने के लगातार मेहनत से आप खाली होंगे, परीक्षा देने के बाद खाली होंगे, तो 8 जून 2024 से लेकर के 7 जुलाई 2024 यानी लगभग एक महीने का आपको समर वेकेशन काशी हिंदू विश्वविद्यालय के द्वारा दिया जाएगा। यानी एक महीने आप बिल्कुल आराम करेंगे, अपने हिसाब से आपको जो घूमना हो, जो भी करना हो, आप एक महीने की छुट्टी आपको दिया जाएगा। लेकिन एक बात आप निश्चित रूप से ध्यान रखिएगा कि यदि आप यूजी फाइनल ईयर के स्टूडेंट रहेंगे या आप पीजी फाइनल ईयर के स्टूडेंट रहेंगे तो आपको अपने लक्ष्य को भी ध्यान में रखना है, क्योंकि घूमने के साथ आपको आने वाले अगले कैरियर के बारे में भी सोचना है, फ्यूचर के बारे में भी सोचना है। क्योंकि अगर आप यूजी फाइनल ईयर का एग्ज़ाम दे करके एक महीने की छुट्टी मना रहे हैं तो आपको अगला जो भी लक्ष्य आपको हो, चाहे पीजी में एडमिशन कराना हो या कोई और फील्ड आप चुनते हैं तो उसके एडमिशन के लिए आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी, या आप पीजी फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं तो आगे जो भी आप सोच रहे हैं उसकी भी तैयारी आपको उसी छुट्टियों के दौरान करनी होगी। तो घूमना भी ज़रूरी है, अपने करियर और अपने फ्यूचर को भी ध्यान रखना ज़रूरी है। प्रिय विद्यार्थियों, अगर जल्दी से मैं पीजी एग्जामिनेशंस के बारे में बात करूं तो आने वाले इवेंट सेमेस्टर में पीजी का सेमेस्टर सेकेंड होगा, सेमेस्टर फोर्थ होगा, तो आपकी भी परीक्षाएं 7 मई 2024 से यूजी के समानांतर ही चालू हो जाएंगी, शुरू हो जाएंगी और 7 जून 2024 तक आपकी परीक्षाएं चलेंगी। बाकी की जो सारी चीज़ें हैं, चाहे वो टीचिंग शेड्यूल हो, चाहे विंटर, चाहे समर वेकेशन हो, चाहे प्रिपरेशन लीव हो, वो सारी की सारी चीज़ें यूजी के नियमों के समान ही होगा। प्रिय विद्यार्थियों, जाते जाते मैं आपको बता दूं कि मैंने अपने तरफ से सही और वैध जानकारी देने की पूरी कोशिश की है। फिर भी किसी तरह का सूचना परिवर्तन होता है तो विश्वविद्यालय द्वारा बनाया गया मापदंड ही मान्य होगा, क्योंकि यह BHU की तरफ से कोई आधिकारिक सूचना नहीं है, बल्कि मैंने जो भी ACADEMIC CALENDAR जारी किया गया उस ACADEMIC CALENDAR के आधार पर तमाम तरह की जानकारियां आपके साथ साझा करने की कोशिश की है। इसके बावजूद भी यदि आप विस्तृत जानकारी चाहते हैं तो BHU की official website B H U online dot A C dot in पर भी आप विजिट कर सकते हैं। आप चाहें तो अपने संबंधित कॉलेज से, डिपार्टमेंट से या फैकल्टी से भी संपर्क कर सकते हैं। आप चाहें तो कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन से भी संपर्क कर सकते हैं। इसके बावजूद भी आपका कोई सवाल है, कोई जानकारी आप लेना चाहते हैं या किसी तरह का डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। आप सभी लोग खुश रहें, अपना ख्याल रखें। आप सभी को एग्जामिनेशंस की बहुत बहुत शुभकामनाएं।